Hello friends, welcome to my channel. तो चलिए देखेंगे upsc prelims 2024 के लिए डेली क्यूज और आर्टिकल्स। तो आर्टिकल्स पहले देखते हैं, उसके बाद क्यूज देखेंगे। तो जो हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो देखते हैं आज का पहला करें क्लॉड थ्री ए आई चैटबॉट। तो करा हाल ही में कृत्रिम बुद्धिमत्ता स्टार्टअप एंथ्रोपिक ने क्लॉड थ्री नामक एआई मॉडल के अपने नवीनतम श्रृंखला की घोषणा की। एंथ्रोपिक के अनुसार यह संज्ञानात्मक कार्यों की एक विस्तृत श्रृंखला के संबंध में नए उद्योग मानक स्थापित करता है। करा इस श्रृंखला में तीन अत्याधुनिक एआई मॉडल शामिल हैं, क्लॉड थ्री हैक, क्लॉड थ्री सोनेट और क्लॉड थ्री ओपस। क्षमता के आरोही क्रम में वर्णित है, यानी सबसे ज़्यादा क्षमता वाला ये तीसरा। ठीक है, क्लॉड थ्री क्या है? परिचय। क्लॉड एंथ्रोपिक द्वारा विकसित लार्ज लैंग्वेज मॉडल का एक समूह है। एलएलएम जनरेटिव एआई मॉडल का एक विशिष्ट वर्ग है जिससे मानव की भांति संदेश को समझने और उत्पन्न करने के लिए प्रशिक्षित किया जाता है। चैटबॉट टेक्स्ट, वॉइस मैसेज और दस्तावेजों को संभालने में सक्षम है। चैटबॉट अपने प्रतिस्पर्धियों की तुलना में तेज प्रासंगिक रेस्पॉन्स जनरेट करने में सक्षम है। क्लॉड थ्री की सीमाएं क्या हैं? तो क्लॉड थ्री तथ्यात्मक प्रश्नों का उत्तर देने और ऑप्टिकल कैरेक्टर रिकग्निशन यानी, यानी छवियों से पाठ निकालने की क्षमता जैसे कार्यों में अच्छा प्रदर्शन करता है। कथित तौर पर नया मॉडल निर्देश का पालन करने और शेक्सपियरियन सोनेट लिखने जैसे कार्यों को पूरा करने में अच्छा, अच्छा है। हालांकि कई बार इसे जटिल तर्क एवं गणितीय समस्याओं से जूझना पड़ता है। इसने अपनी प्रतिक्रियाओं में पूर्वाग्रहों का भी प्रदर्शन किया है। ठीक है, करा जैसे दूसरे की तुलना में एक निश्चित नस्लीय समूह का पक्ष लेना। ठीक है, देख सकते हैं नोट में कि एंथ्रोपिक जो है ओपन एआई का प्रतिद्वंदी है, जिसकी शुरुआत चैट जीपीटी मेकर में शामिल पूर्व के अभिकर्ताओं द्वारा की गई थी। कर ओपन एआई का बिजनेस पार्टनर माइक्रोसॉफ्ट है, जबकि एंथ्रोपिक का प्राथमिक क्लाउड कंप्यूटिंग पार्टनर अमेजन है। आर्कटिक और ग्रेट लेक्स में बर्फ की स्थिति। कर एक हालिया अध्ययन में अनुमान लगाया गया है कि उत्सर्जन परिदृश्यों के बावजूद वर्ष 2030 के अगस्त या सितंबर तक आर्कटिक क्षेत्र में प्रारंभिक बर्फ मुक्त स्थिति बनी रहेगी। करे जिसकी पुनरावृत्ति की संभावना सदी के मध्य 2035 से 67 तक होगी, यानी कि उस वक्त तक ये खाली। हाल के वर्षों के दौरान सितंबर 2023 में आर्कटिक महासागर में लगभग 3.3 मिलियन किलोमीटर स्क्वायर समुद्री बर्फ थी, जो न्यूनतम स्तर पर थी। आर्कटिक समुद्री बर्फ प्रत्येक वर्ष सितंबर में अपनी न्यूनतम सीमा तक चली जाती है।
कर समवर्ती रूप से ग्रेट लेक्स, जिसमें सुपीरियर, मिशिगन, ह्यूरन, एरी और ओंटारियो शामिल में है, लगातार दो वर्षों से बर्फ के आवरण में उल्लेखनीय रूप से कमी देखी गई है। कर ये पृथ्वी के फ्रेश वाटर टावर के रूप में प्रसिद्ध है और अब ग्लोबल वार्मिंग एवं अल नीनो घटना के कारण बर्फ के आवरण में अभूतपूर्व गिरावट देखी जा रही है। कर वर्ष 2023 को रिकॉर्ड पर सबसे गर्म वर्ष के रूप में नामित किया गया था, जो बहुत हद तक अल नीनो से प्रभावित था। देखते हैं वैश्विक सर्वाइकल कैंसर उन्मूलन फोरम। कर कोलंबिया के कार्टाजेना डी इंडियास में पहले global cervical cancer elimination forum ने विश्व bank, Bill and Melinda Gates foundation और यूनिसेफ से लगभग 600 मिलियन अमेरिकी डॉलर की फंडिंग हासिल की है। कर इस धनराशि का उपयोग सर्वाइकल कैंसर के टीकाकरण, जांच और उपचार तक वैश्विक पहुंच बढ़ाने के लिए किया जाएगा। फोरम का उद्देश्य सरकारों, दानदाताओं, नागरिक समाजों, समाज और अन्य लोगों को सर्वाइकल कैंसर उन्मूलन के लिए प्रेरित करना तथा वैश्विक समुदाय को प्रेरित करना है। करा गर्भाशय ग्रीवा कैंसर एक प्रकार का कैंसर है जो गर्भाशय ग्रीवा की कोशिकाओं में प्रारंभ होता है। गर्भाशय ग्रीवा गर्भाशय का निचला संकीर्ण सिरा है। गर्भाशय ग्रीवा गर्भाशय को योनि जन्म नालिका से जोड़ती है। यह लंबे समय तक चलने वाले ह्यूमन पैपिलोमा वायरस यानी एचपीवी संक्रमण के कारण होता है, जो यौन संपर्क के माध्यम से प्रसारित होने वाला एक आम वायरस है। कर सर्वाइकल कैंसर को वैश्विक स्तर पर महिलाओं में चौथा सबसे अधिक प्रचलित कैंसर माना जाता है। कर रोकथाम और उन्मूलन के लिए उपलब्ध उपकरणों के बावजूद ये वैश्विक स्तर पर हर दो मिनट में एक महिला की जान ले लेता है। वर्ष 2022 में सर्वाइकल कैंसर से होने वाली नब्बे प्रतिशत से अधिक मौतें निम्न तथा मध्यम आय वाले देशों में होंगी। कर रहा है नवंबर 2020 में लॉन्च की गई सर्वाइकल कैंसर उन्मूलन के लिए डब्ल्यू एच ओ की वैश्विक रणनीति 2030 का लक्ष्य क्या है? तो कह रहा है नब्बे प्रतिशत लड़कियों को पंद्रह वर्ष की उम्र तक एच पी वी के खिलाफ टीका लगाया गया। कह रहा पैंतीस से पैंतालीस वर्ष की उम्र में सत्तर प्रतिशत महिलाओं की उच्च प्रदर्शन परि, पर, क्या है परीक्षण से जांच की गई। सर्वाइकल रोग से पीड़ित नब्बे प्रतिशत महिलाओं को उपचार मिलता है। कर भारत सरकार नौ से चौदह वर्ष की लड़कियों के लिए ह्यूमन पैपिलोमा वायरस के खिलाफ तीन चरण का टीकाकरण अभियान शुरू करने का इरादा रखती है, जिसका लक्ष्य सर्वाइकल कैंसर के खतरे से खतरे को कम करना है। अब देखते हैं दुग्ध उत्पादन की वर्तमान स्थिति भारत की क्या है। तो वैश्विक दुग्ध उत्पादन की दृष्टि से भारत सबसे बड़ा दुग्ध उत्पादक है। ये वर्ष दो हज़ार इक्कीस बाईस में चौबीस प्रतिशत योगदान के साथ विश्व में पहले स्थान पर है। उसी प्रकार का वक्त का डाटा है ना। विगत दस वर्षों में दुग्ध उत्पादन में लगभग साठ प्रतिशत की वृद्धि हुई और प्रति व्यक्ति दुग्ध की उपलब्धता लगभग चालीस प्रतिशत बढ़ी है। कर शीर्ष पाँच दुग्ध उत्पादक राज्य कहा तो जाए तो राजस्थान पहले स्थान पर है, फिर उत्तर प्रदेश है, उधर मध्य प्रदेश है, गुजरात है और आंध्र प्रदेश है। वैश्विक औसत दो प्रतिशत की तुलना में भारतीय डेयरी क्षेत्र में प्रतिवर्ष छः प्रतिशत की दर से वृद्धि हो रही है। कर वर्ष दो हज़ार बाईस तेईस के दौरान भारत का डेयरी उत्पादों का निर्यात विश्व भर में सड़सठ हज़ार पाँच सौ बहत्तर दशमलव नौ मीट्रिक टन था, जिसका मूल्य दो सौ चौरासी दशमलव छः मिलियन अमेरिकी डॉलर था। अब देखेंगे खाद्य एवं कृषि संगठन क्या होता है, तो परिचय में देखेंगे खाद्य एवं कृषि संगठन संयुक्त राष्ट्र की एक विशेष एजेंसी है कर जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भुखमरी की समस्या का समाधान करते हेतु कार्य करती है। प्रत्येक वर्ष विश्व में सोलह अक्टूबर को विश्व खाद्य दिवस मनाया जाता है, ये याद रखना है। यह दिवस वर्ष 1945 में एफ ओ की स्थापना के वर्षगांठ के उपलक्ष्य में मनाया जाता है, ये भी ध्यान रखना है। कर यह रोम में स्थित संयुक्त राष्ट्र खाद्य सहायता संगठनों में से एक है। इसकी सहयोग ये संस्थाएं विश्व खाद्य कार्यक्रम और अंतर्राष्ट्रीय कृषि विकास कोष I F D हैं। करा एफ ए ओ की पहले विश्व स्तरीय महत्वपूर्ण कृषि विरासत प्रणाली। एफ ए ओ विश्व स्तर पर मरुस्थलीय टिड्डे की स्थिति पर नज़र रखता है। साथ ही साथ है कि एफ ए ओ और डब्ल्यू एच ओ के खाद्य मानक कार्यक्रमों के कार्यान्वयन मामले के संबंध में कोडेक्स एलिमेंट्रिस आयोग उत्तरदायी निकाय है। खाद्य और कृषि के लिए पादप आनुवंशिक संसाधनों पर अंतर्राष्ट्रीय संधि को वर्ष 2001 में एफ ए ओ के सम्मेलन के इकतीसवें सत्र द्वारा अपनाया गया था। आगे देख सकते हैं कि प्रमुख प्रकाशन तो विश्व मत्स्य पालन और जल कृषि की स्थिति, विश्व के वनों की स्थिति, विश्व में खाद्य सुरक्षा और पोषण की स्थिति, खाद्य एवं कृषि की स्थिति, कृषि वस्तु बाजार की स्थिति, ये सब कुछ जो है प्रकाशन एफ ए ओ करता है। ठीक है, अब देखेंगे प्रवाल विरंजन पर हाई अलर्ट जारी। संदर्भ कर US National Oceanic and Atmospheric Administration यानी एन ओ ए ए ने जलवायु परिवर्तन और अल नीनो जलवायु पैटर्न के कारण कोरल रीफ के संकट के बारे में हाई अलर्ट जारी किया है। कर एन ओ ए के अनुसार समुद्री तापमान की वृद्धि के कारण प्रवाल विरंजन की घटना अत्यधिक बड़े पैमाने पर देखी गई है। करा प्रवाल विरंजन का प्रभाव करा इसके प्रभाव से समुद्री पारिस्थितिकी तंत्र क्षतिग्रस्त, मछली पालन में हानि, पर्यटन उद्योगों को नुकसान आदि हो रहा है। एन ओ ए के अनुसार वैश्विक ब्लीचिंग की घटना वर्ष 2014 से वर्ष 2017 तक देखी गई थी। इसके परिणाम स्वरूप ग्रेट बैरियर रीफ में लगभग एक तिहाई मूंगे नष्ट हो गए थे। कर इस वर्ष 2024 में औसत तापमान पूर्व औद्योगिक स्तर से डेढ़ डिग्री सेल्सियस तक अधिक हो गया है। अब थोड़ा देख सकते हैं कि इससे मूंगा चट्टानों के अस्तित्व के लिए खतरा माना जा रहा है। कर वैश्विक स्तर पर ब्लीचिंग की घटना तीन प्रमुख महासागर अटलांटिक, प्रशांत और हिंद महासागर में देखी जा रही है। प्रवाल विरंजन क्या होता है तो थोड़ा सा देख सकते हैं। समुद्री तापमान में वृद्धि, प्रकाश या पोषण में परिवर्तन के कारण प्रवालों पर तनाव बढ़ता है। तो प्रवाल अपने उत्तक में निवास करने वाले, उसके उत्तक में एक सहजीवी रहता है। उस ये भी क्वेश्चन आपको वन लाइनर में पूछा जा सकता है। शैवाल का नाम है जूजेंथले, जिसको वो निष्कासित कर देता है। कर इस कारण प्रवाल सफ़ेद रंग में परिवर्तित हो जाते हैं। इस घटना को कोरल ब्लीचिंग या प्रवाल विरंजन कहा जाता है।
प्रवाल के बारे में अब हम देखेंगे कि इसे मूंगा या कोरल भी कहा जाता है। यह एक समुद्री अकशेरुकी प्राणी है, ठीक है, इनवर्टिब्रेट्स होता है। इसके लघु बेलनाकार रूप के कारण इसे पॉलिप भी कहा जाता है। ये जीव बृहद स्तर पर सघन कॉलोनी बनाकर रहते हैं। यह चूना स्रावी जीव होते हैं जो चूने द्वारा अपने बाह्य कवच का निर्माण करते हैं। देखिए, ठीक है, यहाँ पे हम देखेंगे चूना तो स्रावित करते हैं, बट कौन सा कर ये बाह्य खोल कोरलाइट कहलाता है। आगे देखेंगे, कह रहा है प्रवाल को दो भागों में विभाजित किया जाता है, कठोर मूंगा और मुलायम मूंगा, सॉफ्ट कोरल और हार्ड कोरल। कह रहा है कठोर मूंगा ही चूने का स्राव करते हैं, इस कारण कठोर मूंगा को भित्ति निर्माता कोरल भी कहा जाता है। मुलायम मूंगे चूने का स्राव नहीं करते हैं। थोड़ा देख सकते हैं कि प्रवाल के विकास के लिए अनुकूल दशाएं क्या है। तो प्रवाल मुख्य रूप से उष्णकटिबंधीय महासागरों में 30 डिग्री नॉर्थ और 30 डिग्री साउथ में पाए जाते हैं। कह तापमान है 20 डिग्री सेंटीग्रेड से 21 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान इसके लिए उपयुक्त है। 18 डिग्री सेंटीग्रेड से यदि कम तापमान चला जाए तो प्रवाल जीवित नहीं रह सकते हैं। गहराई है 50 से 70 मीटर तक। कह रहा लवणता जो है 32 ग्राम प्रति हज़ार से 42 ग्राम प्रति हज़ार तक है। अन्य दशाएं सागरीय चबूतरे, डूबे हुए ज्वालामुखी द्वीप, पर्वत या पठार के भाग, यानी कि ये सब स्थानों में सागरीय चबूतरे, डूबे हुए ज्वालामुखी के द्वीप, पर्वत या पठार के भाग। महत्व क्या है प्रवाल या मूंगा का महत्व है कि मूंगा चट्टानें समुद्री तट को तूफानों या कटाव से बचाती हैं। ये पर्यटन को बढ़ावा देती है। इनका उपयोग खाद्य पदार्थों एवं दवाओं में किया जाता है। कैबम बादल क्या है इसके बारे में देखेंगे तो करा नासा के टेढ़ा उपग्रह ने हवाई जहाज़ों के कारण बादलों में बने विषम छेद का पता लगाया है। करा प्रमुख बिंदु, इस विषम क्षेत्र को मैक्सिको की खाड़ी के ऊपर और फ्लोरिडा के तट पर बादलों में देखा गया है, ठीक है। कर इन बादलों को कैबम क्लाउड कहा गया है। कह रहा है कैबम बादल है क्या, तो इन्हें होल पंच क्लाउड या फॉल स्ट्रेक हॉल भी कहा जाता है। इसका, इस बादल का जो निर्माण है ऑटो क्यूमुलस बादलों की परतों के बीच से हवाई जहाज के अपेक्षाकृत तीव्र कोण पर गुजरने, गुजरने से होता है। यह मध्य स्तर के बादल होते हैं, ठीक है, यह मध्य स्तर के बादल होते हैं जिनमें सुपर कूल पानी की बूंदें होती है। अब सुपर कूल पानी क्या है उसके बारे में देखेंगे तो सुपर कूल पानी जो है, पानी शून्य तापमान से नीचे लेकिन फिर भी तरल रूप में होता है। अब शून्य तापमान से नीचे यदि पानी चला जाए तो वो क्या होता है, जम जाता है, बट जो पानी नहीं जमे वो सुपर कूल पानी कहलाता है। कर जहाज जैसे जैसे आगे बढ़ता है रुद्धोष्म विस्तार नामक एक प्रक्रिया के कारण पानी की बूंदें बर्फ़ के क्रिस्टल में जम जाते हैं। कर ये बर्फ़ के क्रिस्टल अंततः बहुत भारी हो जाते हैं और बादल की परत से बाहर गिर जाते हैं, जिससे बादलों में एक छेद बन जाता है। इस छेद वाले बादल को कैबम बादल कहा जाता है। ऐसे रहस्यमय बादल जो है तेरह वर्षों से अधिक समय में बनते हैं।
अब देखेंगे मीथेन सेट क्या होता है। तो कह रहा है यह उपग्रह कैलिफोर्निया से स्पेस एक्स के फाल्कन नाइन रॉकेट से लॉन्च किया गया है, ठीक है, भारत की तरफ से। इसे विकसित करने के लिए पर्यावरण रक्षा कोष ने निम्नलिखित संस्थाओं के साथ साझेदारी की है: हार्वर्ड विश्वविद्यालय, स्मिथसोनियन एस्ट्रोफिजिकल ऑब्जर्वेटरी और न्यूजीलैंड अंतरिक्ष एजेंसी। कह रहा है यह उपग्रह एक दिन में पंद्रह बार पृथ्वी की परिक्रमा करेगा। ये वैश्विक स्तर पर मीथेन उत्सर्जन को मापेगा। डीप स्टेट, तो डीप स्टेट क्या होता है? तो डीप स्टेट ऐसा शब्द है जिसे राजनीतिक वैज्ञानिकों ने कुछ देशों के शासन तंत्र की व्याख्या करने के लिए गढ़ा है। इस तरह के देशों में शासन प्रमुख लोकतांत्रिक रूप से निर्वाचित होता है, किंतु वास्तविक शासन सैन्य और खुफिया सेवाओं द्वारा चलाया जाता है। यह उनके पूर्ण नियंत्रण में होता है। That is called deep state. अब देखते हैं क्यूज बेस्ड ऑन। तो क्लाउड थ्री ए आई चैटबॉट के संदर्भ में निम्नलिखित कथन पर विचार कीजिए, कितने कथन सत्य है, ठीक है। करें क्लाउड एंथ्रोपिक द्वारा विकसित लार्ज लैंग्वेज मॉडल का एक समूह, यह हमने देखा। करें क्लाउड थ्री तथ्यात्मक प्रश्नों का उत्तर देने और ऑप्टिकल करेक्टर रिकग्निशन यानी छवियों से पार्ट निकालने की क्षमता जैसे कार्यों में अच्छा प्रदर्शन करता है, ये हमने देखा। करें इसने अपनी प्रक्रियाओं में पूर्वाग्रहों को भी प्रदर्शन किया है, तो ये भी देखा। तो ऑप्शन सी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। आइए देखते हैं, कर ग्रेट लेक्स में निम्नलिखित में किस में से कितने शामिल हैं? तो यहाँ देखिए सुपीरियर है, मिशिगन है, ह्यूरन है, एरी है, ऑन्टारियो, हमने देखा पांचों शामिल है, ठीक है। तो ध्यान देना है फिर से, सुपीरियर है, मिशिगन है, ह्यूरन है, एरी है, ऑन्टारियो है, तो सभी पांच शामिल था, ऑप्शन डी। करा सर्वाइकल कैंसर के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यह एक प्रकार का कितने सत्य है? कर यह एक प्रकार का कैंसर है जो गर्भाशय ग्रीवा की कोशिकाओं में प्रारंभ होता है। कर यह लंबे समय तक चलने वाले ह्यूमन पैपिलोमा वायरस एचपीवी संक्रमण के कारण होता है। कर सर्वाइकल कैंसर को वैश्विक स्तर पर महिलाओं में चौथा सबसे अधिक प्रचलित कैंसर माना जाता है, तो ये भी तो सही था। कर वैश्विक स्तर पर दो मिनट में एक महिला की जान ले लेता है, तो ये भी सही था। तो सभी सही, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। आगे देखते हैं, निम्नलिखित कथन पर विचार कीजिए। एनओए के अनुसार समुद्री तापमान की वृद्धि के कारण प्रवाल विरंजन की घटना अत्यधिक बड़े पैमाने पर देखी जा रही है, ये हमने देखा। कर इसे मूंगा चट्टानों के अस्तित्व के लिए खतरा माना जा रहा है, ये भी हमने देखा। कर प्रवाल मुख्य रूप से उष्णकटिबंधीय महासागरों में पाए जाते हैं, वो इतना से इतना डिग्री के बीच, तो ये भी हमने देखा। कर मुलायम मूंगा चने का अच्छा चूने का स्राव करते हैं, नहीं करते हैं, कठोर करते हैं ना, तो ये गलत हो गया। ऑप्शन सी करेक्ट है, ऑप्शन सी, ठीक है, तीन सही है। आइए एक और देखते हैं, कैबम बादल।
के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। करें इन्हें होल पंच क्लाउड या फॉल स्ट्रेक हॉल भी कहा जाता है। इस बादल का निर्माण ऑटो क्यूमुलस बादल की परतों के बीच से हवाई जहाज के अपेक्षाकृत तीव्र कोण पर गुजरने से होता है। ऐसे रहस्यमय बादल। तीसरा, ये तो दो सही है, तीसरा गलत है क्योंकि पंद्रह वर्षों से अधिक समय में बनते नहीं, वहाँ तेरह वर्ष लिखा हुआ था। ठीक है, तो दो सही है, केवल बी केवल दो, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। अब ये दो क्वेश्चन आपको बताना, हाल ही में किस देश ने अपनी मुद्रा का अवमूल्यन किया है? ठीक है, मुद्रा का अवमूल्यन किया है, इराक, पाकिस्तान, मिस्र और भूटान। दूसरा है, जिस किस केंद्रीय मंत्री ने नीति आयोग के प्लेटफॉर्म नीति फॉर स्टेटस ओ सॉरी स्टेट्स को लॉन्च किया? तो अमित शाह, राजनाथ सिंह, अश्विनी वैष्णव, अनुराग ठाकुर। तो ये भी आपको बताना है। तो आज हमने देख लिया क्विज आर्टिकल, तो मिलते हैं कल।